नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज हम लोग स्वास्थ्य बीमा पढ़ रहे हैं। स्वास्थ्य बीमा से भी बहुत सारे क्वेश्चन IC 38 की परीक्षा में आते हैं। स्वास्थ्य बीमा में बीमारियां, उनके इलाज और उनके दावा के भुगतान संबंधित हम लोग चर्चा करेंगे कि सन 1680 में फायर ऑफिस नामक पहली आग बीमा कंपनी इंग्लैंड में शुरू हुई थी, क्योंकि वहाँ 1300 से ज़्यादा परिवार उस साल नष्ट हो गए थे। आवश्यकता आविष्कार की जननी है, आवश्यकता पड़ी और आग बीमा कंपनी की शुरुआत हुई 1680 में। मित्रों, बीमा के इतिहास को आप लोग पढ़ चुके हैं, बस इतना बताना चाहूँगा कि 1 सितंबर 1956 को भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना हुई, जीवन बीमा का राष्ट्रीयकरण किया गया और स्वास्थ्य सेवा को भी बाद में लाया गया। मित्रों, स्वास्थ्य सेवा हेल्थ केयर मतलब शरीर की आरोग्यता। राष्ट्रीय स्वास्थ्य योजना मिशन भारत सरकार ने इसीलिए बनाया है जिसमें बीपीएल से नीचे परिवारों को 5 लाख रुपए तक का निःशुल्क इलाज करवाती है और उसका खर्चा स्वयं सरकार वहन करती है। मित्रों, अगर स्वास्थ्य सही नहीं रहा तो कोई व्यक्ति कितना हो बड़ा बन जाए, उसका अपने जीवन का सुख नहीं ले पाएगा। तो स्वास्थ्य को सुदृढ़ रखने के लिए हमें पहले जानना जरूरी है कि हमारे स्वास्थ्य के कौन से ऐसे कारक हैं जो हमें प्रभावित करते हैं। जैसे जीवन शैली, जीवन शैली हमें और हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करती है, पर्यावरण प्रभावित करता है, उसके साथ ही साथ आनुवंशिक कारक होते हैं। आनुवंशिक कारक का मतलब यदि कोई बीमारी पिता में है तो पिता के द्वारा या पिता के आनुवंशिक लक्षण के आधार पर बच्चे को भी हो सकता है। लेकिन याद रखने की बात है, पति पत्नी की नौकरी किसी बीमारी को प्रभावित नहीं करती है। अगर कोई बीमारी होती है तो सबसे पहले हम प्राथमिक सेवा क्लिनिक नर्स को दिखाते हैं या हल्की फुल्की बीमारियों पर छोटे मोटे अस्पताल में जाते हैं। लेकिन यह हमारा प्राथमिक ट्रीटमेंट जो होता है यह प्राथमिक स्वास्थ्य सेवा के अंतर्गत आता है। अगर कोई गंभीर बीमारी होती है जिसमें एम्बुलेंस की ज़रूरत हो, पैथोलॉजी की ज़रूरत हो और इस संदर्भ की प्रासंगिक चिकित्सा सेवाओं की ज़रूरत हो तो यह द्वितीयक स्वास्थ्य सेवा में आता है। तीसरा होता है तृतीय स्वास्थ्य सेवा, जिसमें गंभीर बीमारी हो, कैंसर जैसी बीमारी हो, एड्स जैसी बीमारी हो, अंग प्रत्यारोपण करना हो या कोई उच्च जोखिम वाली बीमारियां हो, यह तृतीयक स्वास्थ्य सेवाएं में आती हैं। मित्रों, जीवन की एक प्रत्याशा होती है कि कोई भी बच्चा पैदा हुआ है तो वह लंबा उम्र तक जिएगा, या कोई व्यक्ति है तो उसकी इतनी अनुमानित उम्र हो सकती है। लेकिन मित्रों, कब कौन चला जाएगा, कब कौन बीमार हो जाएगा, यह तो ऊपर वाले के हाथ में है। कोई जैसे ही 60 वर्ष पूरा करता है तो वह वरिष्ठ नागरिक की श्रेणी में हो जाता है और एक वरिष्ठ नागरिक के लिए भी स्वास्थ्य सेवाएं बहुत मायने रखती हैं। कर्मचारियों के लिए कर्मचारी राज्य बीमा योजना का शुरुआत किया गया था। यह हमारे देश की आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस के समय ही लगभग शुरू किया गया था, जिसे 1948 से लागू किया गया था, जिसमें मात्र पंद्रह रुपया से लेकर एक सौ पचास रुपये तक का शुल्क लेकर कर्मचारियों को स्वास्थ्य बीमा का लाभ दिया जाता है। भारतीय स्वास्थ्य बीमा बाजार में लगभग 300 से ज़्यादा बीमा उत्पाद मौजूद हैं, जो कई तरह के बीमा उत्पाद देते हैं। एक बीमा उत्पाद होता है जो कैशलेस होता है, जिसमें हम और आप इलाज कराते हैं, अपना कार्ड देते हैं और कार्ड के माध्यम से हॉस्पिटल्स अपना पैसा ले लेती है। एक होता है नॉन कैशलेस, जिसमें हम इलाज अपना पैसा लगा के करते हैं और बाद में बीमा कंपनी को हॉस्पिटल्स की पर्ची और दवाओं के खर्चों का विवरण देकर बीमा कंपनी से अपना भुगतान ले लेते हैं। मित्रों, स्वास्थ्य बीमा के दौरान हमें यह भी जानना चाहिए कि स्वास्थ्य के लिए सरकार भी बहुत प्रयास रहती है, लेकिन स्वास्थ्य बीमा बीमा कंपनियां भी सेवाएं देती हैं। सरकार अपने अपने तरीके से करती है, जिसमें आंगनवाड़ी का बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहता है। हर एक हज़ार के जनसंख्या पर यदि किसी गांव की जनसंख्या एक हज़ार है तो वहाँ एक आंगनवाड़ी नियुक्त है। इसी तरीके से आशा सामान्य क्षेत्र में पाँच हज़ार की जनसंख्या पर और पहाड़ी क्षेत्र में तीन हज़ार की जनसंख्या पर एक आशा का नियुक्ति किया जाता है। मित्रों, प्राथमिक स्वास्थ्य सेवा PHC primary health centre, जिसमें छः बेड होते हैं और छः उपकेंद्र के लिए रेफरल इकाइयां हैं। प्रत्येक तीस हज़ार की आबादी के लिए एक इकाई नियुक्त की गई है। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में चौदह स्वास्थ्यकर्मी काम करते हैं। इसी तरीके से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बनाया गया है, जिसको सीएचसी कहते हैं। चार प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के लिए पहली रेफरल इकाइयां हैं। एक लाख की आबादी पर एक सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र काम करता है, जिसमें तीस बेड होते हैं, एक ऑपरेशन थिएटर होता है और इक्कीस पैरामेडिकल स्टाफ होते हैं, जिसमें बच्चों के लिए, बुजुर्गों के लिए, महिलाओं के लिए भी डॉक्टरों का होना अनिवार्य होता है। ग्रामीण अस्पताल, जिन्हें उप जिला अस्पताल या अनुमंडलीय तालुका विशेषता अस्पताल कहा जाता है, हमारे देश में लगभग 2000 से ज़्यादा ग्रामीण अस्पताल हैं जो स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान कर रहे हैं। मित्रों, भारत में दवा का भी बहुत बड़ा उद्योग है, बहुत बड़ा व्यवसाय है।
सन 1950 में 10 करोड़ रुपए से दवा का उद्योग शुरू हुआ और आज पचपन हजार करोड़ रुपए से भी अधिक का कारोबार पूरे भारत में हो रहा है। मित्रों, बीमा प्रदाता यानी बीमा कंपनियां, खास तौर से साधारण बीमा कंपनी स्वास्थ्य बीमा सेवाएं प्रदान करती हैं। टीपीए जिसमें हमारी मदद करता है, टीपीए का फुल फॉर्म होता है थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर यानी तृतीय पक्ष व्यवस्थापक। यह बीमा धारक और बीमा कंपनी के बीच प्रशासनिक सहयोग का काम करता है। यदि किसी बीमा धारक को मेडिकल की ज़रूरत पड़ेगी तो उसे टीपीए उपलब्ध कराएगा और किसी कंपनी को इंक्वायरी और जांच की ज़रूरत पड़ेगी तो टीपीए के माध्यम से उसे करके दे दिया जाएगा। मित्रों, टीपीए बड़ा सहयोग करता है और उसके बदले में उसको पारितोषिक भी दिया जाता है। मित्रों, मैं आपके जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि स्वास्थ्य बीमा सेवाओं को भी IRDA के द्वारा ही संचालित और दिशा निर्देशित किया जाता है। उनके उनके नियमों और नियमावलियों को संशोधित व संचालित किया जाता है। भारतीय बीमा सूचना ब्यूरो 2009 में प्रमोट किया गया था। यह 20 सदस्यों की संचालन परिषद वाली एक पंजीकृत समिति है। यदि कोई ग्राहक स्वास्थ्य बीमा कंपनी से अपना पॉलिसी कराता है तो उसको भी उसी प्रकार से पॉलिसी का बॉन्ड मिलता है जैसे जीवन बीमा में मिलता है। उसमें भी उसी तरीके से प्रस्ताव प्रपत्र होता है जिसमें नाम, पता, संपर्क सूत्र, व्यवसाय, पेशा, उसके स्वास्थ्य और पारिवारिक हालात, विषय वस्तु, उसकी पहचान, केवाईसी इत्यादि संलग्न किए जाते हैं। जोखिम का मूल्यांकन किया जाता है। पिछले सभी बीमा को जोड़कर अंडरराइटिंग यानी बीमांकन किया जाता है, बीमा लेखन किया जाता है। प्रस्ताव की स्वीकृति होती है। प्रपोजल फॉर्म यानी प्रस्ताव प्रपत्र कंपनी को जाने के बाद पंद्रह दिन के अंदर उस पर सुनवाई हो जानी चाहिए। अगर पंद्रह दिन के अंदर नहीं होता है तो कंपनी को जवाब देना पड़ता है कि किसी ग्राहक का बीमा क्यों नहीं किया गया। पंद्रह दिन के भीतर निर्णय ले लिया जाता है और ग्राहक के प्रीमियम जमा करने के बाद यह पीआर जारी कर दिया जाता है। यह पीआर का मतलब होता है फर्स्ट प्रीमियम रसीद यानी बीमा की पहली रसीद जारी कर दी जाती है, जिससे यह बात पता चलता है कि बीमा प्रारंभ हो गया है। लेकिन बीमा संविदा का साक्ष्य पॉलिसी का बॉन्ड है।
पॉलिसी का बांड ही बीमा संविदा का प्रमाण पत्र है। मित्रों, जीवन बीमा के प्रीमियम की तरह स्वास्थ्य बीमाओं के प्रीमियम का भी भुगतान चेक के माध्यम से हो सकता है, कैश हो सकता है, डीडी के माध्यम से हो सकता है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करके हो सकता है, नैच के द्वारा भी हो सकता है। इसके अलावा और भी बहुत विकल्प हैं। लेकिन किसी कंपनी को अगर चेक के माध्यम से भुगतान होता है तो जिस दिन चेक दिया जाता है उसी उसी दिन से जोखिम प्रारंभ हो जाता है और पॉलिसी सुचारू पूर्वक चलती हुई मानी जाती है। पॉलिसी में एक वारंटी होता है जो स्पष्ट रूप से वर्णित किया जाता है, जिसमें बीमा कंपनियां खतरों को कम करने हेतु शामिल करती हैं या अनुबंध की वैधता के लिए अक्षरशः पालन करना चाहिए। वारंटी जोखिम प्रबंधन व सुधार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इससे हर हाल में पूरा होना चाहिए। यह कोई ज़रूरी नहीं है कि बांड पे लिखित ही हो वारंटी, लेकिन बांड के साथ माना जाता है। अगर किसी बीमाधारक के नाम, नामनी के नाम और शर्तों में कुछ संशोधन करना हो तो यह पॉलिसी बांड के पीछे पृष्ठांकन के पेज पे पृष्ठांकन करके किया जा सकता है। पृष्ठांकन करके नामनी भी बदला जा सकता है, नामनी को संशोधन कराया जा सकता है या अन्य शर्तों का भी संलग्न कराया जा सकता है। मित्रों, स्वास्थ्य बीमा में एक आईसीडी कोड होता है जो WHO द्वारा बनाया गया होता है। WHO विश्व स्वास्थ्य संगठन, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है, जो विश्व के सभी स्वास्थ्य उपक्रमों को दिशा निर्देशित व अनुपालित करता है। मित्रों, सीपीटी कोड एक होता है। सीपीटी कोड का मतलब होता है कि किसी भी रोग का, किसी भी मरीज का इलाज हुआ है तो वह किस प्रक्रिया से गुजरा है, उसका कोडिंग क्या है, दावा की कोडिंग क्या बनेगी। सीपीटी कोड इस बात को दर्शाता है कि बीमा की इलाज की प्रक्रिया और गंभीरता क्या रही। मित्रों, फैमिली फ्लोटर पॉलिसी होती है। फैमिली फैमिली फ्लोटर पॉलिसी में एक ही पॉलिसी में पति पत्नी, सास ससुर, माता पिता और बच्चों का insurance हो जाता है, जिसको फैमिली फ्लोटर पॉलिसी कहते हैं। और अगर किसी एक प्लान में एक से दो तीन लाभ हों, दो तीन पॉलिसियों को जोड़कर बेचा जा रहा हो, तो इसे कम्बो प्लान कहते हैं। कैशलेस के बारे में आप अच्छी तरह जानते हैं। इसमें नगद पैसा दिए बिना केवल कार्ड या पॉलिसी नंबर के आधार पर इलाज होता है और अस्पताल को बीमा कंपनियां सीधे भुगतान कर देती हैं। लेकिन बगैर कैशलेस में हमें नगद पैसा दे के इलाज कराना पड़ता है। उसकी भी कुछ नियम नियमावली होती हैं कि यदि हम जहां भी इलाज कराएं, डॉक्टर रजिस्टर्ड हो, हॉस्पिटल रजिस्टर्ड हो, कम से कम 10 या उससे ज़्यादा बेड हो, अगर हम भर्ती हों तो 28 घंटे से ज़्यादा भर्ती हों और प्रतिबंधित बीमारियों का इलाज न कराएं। बहुत सारे नियम नियमावली होती हैं साथियों। जीवन बीमा आश्वासन संबंधी संविदा होती है। साधारण बीमा क्षतिपूर्ति संबंधी संविदा होती है, लेकिन स्वास्थ्य बीमा क्षतिपूर्ति के साथ साथ प्रतिपूर्ति संबंधी संविदा होती है। जो हमारी खर्चे हुई हैं उसकी प्रतिपूर्ति कंपनी करती है। पहले से मौजूद बीमारियों का खुलासा हमें अब प्रस्ताव प्रपत्र में कर देना चाहिए। कोई कोई बीमारियां ऐसी होती हैं जो प्रतिबंधित होती हैं, जिसके इलाज का पैसा कंपनियां नहीं देती हैं। मित्रों, स्वास्थ्य बीमा में किसी स्वास्थ्य बीमा के साथ साथ हम कुछ राइडर भी ऐड कर सकते हैं, जैसे death claim rider, term rider और अस्थाई अपंगता का राइडर। अस्थाई अपंगता हितलाभ का मतलब होता है कि अगर कोई व्यक्ति दुर्घटना के दौरान शत प्रतिशत विकलांग हो गया और विकलांग होने के बाद सीएमओ उसको हंड्रेड परसेंट विकलांगता का रिपोर्ट देता है, तब उसे विकलांग मान लिया जाता है और कंटिन्यू वो छः महीना रहता है तो कंपनी उसे अस्थायी अपंगता के रूप में जो भी दावा देना होता है वो देती है। मित्रों, अस्पताल में भर्ती होने के तीस दिन पहले तक के खर्चों को शामिल किया जाता है, जिसकी दावा का भुगतान कंपनियां करती हैं, और हॉस्पिटल से छूटने के साठ दिन तक के खर्चों को, जो भी इलाज में खर्चे होते हैं वो साठ दिन तक के खर्चों को कंपनियां वहन करती हैं और दावा में उसका भुगतान करती हैं। मित्रों, हेल्थ पॉलिसी में टॉपअप पॉलिसी की भी सुविधा होती है। जैसे किसी का पाँच लाख का बीमा है, लेकिन वो चाहता है कि मुझे इस साल ज़रूरत पड़ सकता है कि दस लाख का और हम इलाज कराएं, तो वह दस लाख का और टॉपअप ले सकता है और टॉपअप का उसको भुगतान करना पड़ेगा। टॉपअप का मतलब कुछ अतिरिक्त एक्स्ट्रा सुविधा। मित्रों, स्वास्थ्य बीमा में वेटिंग पीरियड होता है। अगर हम स्वास्थ्य बीमा कराते हैं तो कुछ चीज़ें तुरंत कवर करती हैं और कुछ चीज़ों के लिए नब्बे दिन का वेटिंग पीरियड रहता है। कुछ बीमारियों के लिए दो दो साल का वेटिंग पीरियड रहता है। इसे प्रतीक्षा अवधि कहते हैं। पाँच वर्ष से पच्चीस वर्ष तक के बच्चों को फैमिली फ्लोटर पॉलिसी में शामिल किया जाता है, जिसको परिवार पैकेज पॉलिसी भी बोलते हैं। लेकिन उसमें ध्यान देने वाली ये बात होती है कि यदि बच्चे हैं तो मूल बीमा धारक के 25 प्रतिशत बीमा धन तक ही सिक्योर हो सकते हैं, लेकिन पचास हज़ार सम एश्योर्ड से पचास हज़ार बीमा धन से कम नहीं होना चाहिए। और पत्नी है तो पत्नी 50 प्रतिशत तक कवर हो सकती है, लेकिन एक लाख से तीन लाख के बीच में उसका सम एश्योर्ड होना चाहिए। मित्रों, बीमा का सिद्धांत परम सद्भाव के सिद्धांत पे काम करता है। प्रस्ताव प्रपत्र भरते समय एक बीमा धारक को चाहिए कि अपने बारे में जो भी जानकारी है सही सही खुले मन से बता दे। एजेंट को भी चाहिए कि सही सही जानकारी प्रस्ताव प्रपत्र में दर्ज करवाए और बीमा कंपनी को भी चाहिए कि अपने प्रॉस्पेक्टस, अपने विवरण पुस्तिका में सही सही जानकारी प्लान के बारे में ग्राहक को दे।
परम सद्भाव का सिद्धांत अभिकर्ता, बीमा धारक और बीमा कंपनी तीनों लोगों को पालन करना चाहिए। मित्रों, नैतिक जोखिम होता है जिसमें बीमा कराने के बाद या कराने से पहले जो जोखिम हमें दिखाई नहीं देता है लेकिन होता है, वह नैतिक जोखिम कहलाता है। जैसे बीमा कराने के बाद कोई शराब का सेवन करने लगे, बीमा कराने के बाद कोई नशीली पदार्थों का सेवन करने लगे या कुछ ऐसा करने लगे जो खतरे को और जोखिम को उत्पन्न करते हैं। क्षतिपूर्ति के सिद्धांत के अनुसार बीमा धारक को बीमित राशि की सीमा तक वास्तविक नुकसान के लिए भुगतान किया जाता है, यानी बीमा धारक का जितना वास्तव में नुकसान हुआ है वो भुगतान बीमा कंपनी द्वारा किया जाता है। यह क्षतिपूर्ति है। और जीवन बीमा में आश्वासन संबंधी भुगतान किया जाता है, जितना बीमा धन होता है और प्लस बोनस होता है वो भुगतान होता है। मित्रों, किसी भी दावा के लिए ग्राहक ही प्रथम हितकारक होता है, ग्राहक को ही हितकारक माना जाता है। और जो हेल्थ पॉलिसी कराया है, हॉस्पिटल में भर्ती होता है, तो उसे 24 घंटे के अंदर टीपीए को स्वास्थ्य बीमा के हेल्पलाइन सेंटर पर या फिर स्वास्थ्य बीमा कंपनी को फ़ोन द्वारा या चाहे जैसे उचित माध्यम से सूचना दे देनी चाहिए। 24 घंटे के अंदर सूचना देते हैं तो आपकी दावा दर्ज की जाती है, अन्यथा बगैर सूचना दिए अगर आप इलाज कराते हैं तो यह बाद में दावा लेने में दिक्कत हो सकती है। स्वास्थ्य बीमा में ओपीडी यानी पर डे जो देखे जाते हैं मरीज, उनको ओपीडी कहा जाता है, दैनिक देखरेख वाले मरीज, डे केयर सेवा, एमसीबी जो मेजर सर्जिकल बेनिफिट दिए जाते हैं और एचसीबी जो हॉस्पिटलाइज कैश बेनिफिट दिए जाते हैं। जांच की रिपोर्ट बनाई जाती है, टीपीए आख्या देता है कि भुगतान किया जाना चाहिए कि नहीं, दावा सही है कि नहीं, तब जाके कोई कंपनी भुगतान करती है। मित्रों, भारत में मोटर तृतीय पक्ष बीमा अनिवार्य है। इस बीमा के लिए बहस की आवश्यकता नहीं है। यह बीमा सभी वाहन धारक को कराना ही होता है, क्योंकि, क्योंकि यह भारत में अनिवार्य है। इस बीमा के लिए बहस की जरूरत नहीं है। स्वास्थ्य बीमा में एक प्रतिरूपण होता है। प्रतिरूपण का मतलब होता है कि राजीव महतो के जगह राजेश महतो का इलाज कराया गया, राजीव महतो के जगह राजेश महतो का फोटो लिया गया। कंपनी को बाद में पता चला तो इस दवा को खारिज कर दी। खारिज इसलिए कर दी क्योंकि यहाँ प्रतिरूपण किया गया। यह धोखाधड़ी का मामला है। मित्रों, स्वास्थ्य बीमा बैंकों के माध्यम से भी किए जाते हैं। अगर बैंक अपने माध्यम से किसी कंपनी का स्वास्थ्य बीमा, साधारण बीमा या मोटर वाहन बीमा, जिसको जनरल insurance कहते हैं, अगर बैंक अपने माध्यम से कोई भी बीमा करती है तो उसको बैंक का insurance कहते हैं। बैंक का insurance का मतलब है कि बैंकों के माध्यम से बीमा का व्यवसाय प्राप्त करना। मित्रों, जीवन बीमा की तरह स्वास्थ्य बीमा पर भी भारतीय स्टाम्प लगे हुए होना चाहिए और यह अनिवार्य है। मित्रों, स्वास्थ्य बीमा के अनुग्रह की अवधि 30 दिन की होती है, यानी ग्रेस पीरियड 30 दिन की होती है। आपके पॉलिसी के ड्यू डेट से 30 दिन के अंदर अगर प्रीमियम जमा करते हैं तो आपका लेट फीस भी नहीं लगता है और साथ ही साथ कवर भी चालू माना जाता है। मित्रों, वैसे तो स्वास्थ्य बीमा एक अलग प्रोडक्ट है, लेकिन यह साधारण बीमा का ही एक हिस्सा है। हुआ है। स्वास्थ्य बीमा का जन्म साधारण बीमा के परिप्रेक्ष्य से हुआ है, इसलिए स्वास्थ्य बीमा साधारण बीमा का हिस्सा है। कंपनियां स्वास्थ्य बीमा के जोखिम का भी वर्गीकरण ठीक उसी प्रकार से करती हैं जैसे जीवन बीमा की करती हैं। क्या जोखिम है उसका आकलन करती हैं, सर्वे करती हैं और उसके हिसाब से उन्हें विभिन्न वर्गों में बांटती हैं। तो ठीक है साथियों, स्वास्थ्य बीमा का लगभग लगभग हमने हर चैप्टर को टच किया है। तो हमें उम्मीद है साथियों कि हम सबके थोड़े से प्रयास से हमें सफलता मिल सकती है, हम IRDA की परीक्षा पास हो सकते हैं और जीवन बीमा के क्षेत्र में एक नए मुकाम को हासिल कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों। So many thanks from the bottom of my heart. Thank you.